इडिये के रिमान पर जब से दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल गए हैं तब से आप और बीजेपी के भी जवर्दस थंगामा मचा हुआ है बीजेपी जहां केजवाल का स्थीफा मांग रही है तो वहीं दूसी तरफ आमादमी पाती एलान कर रही है कि केजवाल जेल से ही दिल्ली सरकार चला सकते हैं इस दावे ने उस वक्तूल पकड़ लिया जब दिल्ली सरकार मंत्वी आतिशी ने एक चित्थी से दावा किया आपका भाई, आपका बेटा, लोगे का बनाए सौ करोड के शराब भोटाले ने दिल्ली सरकार को उस दौर में पहुचा दिया है जहां आपके जिवाल एडी की कस्टडी में जेल से सरकार चलाने को मजबूर हो गए है आप इन तीन तस्वीरों से समझे इस वक्त दिल्ली में चल क्या रहा है पहली तस्वीर में दिल्ली सरकार में मंत्री आद्रिक्षी दावा कर रही है कि सीम के जिवाल ने दिल्ली में होली के मौके पर पानी की सपलाई सही तरह से बनी रही से लेकर के जिवाल ने जेल से पहला आदेश उने दिया है दूसरी तस्वीर मुख्मंत्रिय अर्विंद के जिवाल की है जो इस वक्त E.D. की रिमान पर है और उनसे लागतार पूचता चो रही है 28 मार्च तक के जिवाल E.D. की रिमान पर रहेंगे जब की तीसरी तस्वीर में बीजेपी के नेता जेल से सरकार चलारे का दावा करने वाले आप नेताओं पर भड़क रहे हैं और इसे दिल्ली सरकार की जामे बाजी बता रहे है 100 करोड के शराब घोटाले को लेकर दिल्ली में जबरदस्त घदर मचा हुआ है बीजेपी के जिवाल सरकार के खिलाफ पदर्शन कर रही है तो ही आप के जिवाल की गिरिफतारी और डिमान्ड को लेकर केंद सरकार की तनाशा ही बता रही है आप ये भी जान लीज़ीए कि क्या वाकई में जेल सरकार चलाना के जिवाल के लिए आसान रहेगा क्योंकि इसमें कई ऐसे पेच हैं जो वाकई के जिवाल के लिए बड़ी चुनौती था भीत होँगे इसलिए बीजेपी बार बार कह रही है कि जवाल को मुख्पमत्री पतपर बने रहने का कोई अधिकार नहीं है इसलिए उन्हें इस्तिफा दे देना चाहिए इंडी अलाइंस नहीं मैं इनको कहूँगा E.D. अलाइंस इंडी अलाइंस नहीं मैं इनको कहूँगा C.B.I. अलाइंस मैं कहूँगा क्रप्षन के लोग जो जेल पर है जो बेल पर है उनका अलाइंस एक बात बहुत स्पष्ट है इंडी अलाइंस का परपस ये था मैं बार बार कहता था जेल और बेल से बचना आज स्पष्ट हो गया इसी इंडी अलाइंस की कॉंग्रेस ने अर्विंद केज्रिवाल जी के खलाफ कंप्लेंट करके कहा था इन पे कारवाई करो आज जब से अर्विंद के जिर्वाल्दी के गिरफ्टारी हुई है ना सिर्फ आम लोग बलकि पूरा विपक्ष एक जुट हो करके इस ताना साही के खिलाफ खड़ा हुआ है गिरफ्टार कर लिया और दूसरी तरह पूरे दिल्ली को इनों ने चावनी में तब्दील कर दिया रात में मुख्च मंत्री के गिरफ्टारी हुई जो भी पिधायक चुने उए बिधायक पहुचे उनको उठा लिया गया गिरफ्टार कर लिया अगर मुख्य मंत्री सरयाम गिरफतार हो सकता है तो इस देश के अंदर तौर अपनी आवाज उठा सकता है अगर इतनी पुरानी पार्टी का खाता सीर हो सकता है हर व्यापारी जो इनको चंदा नहीं देगा जबर दस्की उसका खाता सीर होगा सवाल है क्या कोई CM जेल से सरकार चला सकता है अगर कोई CM जेल में बंद हो तो क्या वो सरकारी फाइलों पर दस्खत कर सकता है क्या वो कैविनेट की बैच्छक ले सकता है और क्या वो अपने मंत्रियों से जेल में मुलाकात कर सकता है शरम नाकृत्य करके जो जेल गया है वो जेल से सरकार चला रहा है यह देश की जनता को दिख गया अर्विंद केजरिवाल जी का सलीच चहरा उनकी भरष्ट सोच और केवल पैसा कमाने वो राजनीती में आये थे अपनी जेब भरने आये थे जब एंजियो चला के जेबें भरके दिल नहीं भरा तो भरष्टा अचार करके एक के बाद स्वास्थे मंतरी शराब मंतरी शिक्षा मंतरी सब जेल में है सांसस से लेके उप मुख्य मंत्री और मुख्य मंत्री जिसके जेल में हो वो कैसी सरकार चलाते होंगे दिल्ली की जनता ठगी हुई मैसूस कर रही है अब भारत नहीं पूरे विश्व में एक एक देश एक आदमी जान गया है कि भारत की भारती जनता पार्टी की सरकार अब सारे विपक्ष को निप्ताने में जेल में डालने में लग गई है पक्ष जो जनता की आवाज उठाता था जनता की सवाल उठाता था उसको रोका जाएगा जेल में बंद एक सीम क्या क्या कर सकता है और क्या नहीं ये सवाल अरविंद के जिवाल की गिरफतारी के बाद हर किसी के मन में घूम रहा है तो चलिए देश के संबिधान में और कानून की किताब में इन सवालों के जवाब ढूंते हैं जेल से सरकार चलाना कितना प्रैक्टिकल होगा ये जेल के नियमों से लेकर जेल परशासन की इजाज़त वर निर्फर करता है क्या सीम के जवाल जेल से वीडियो कनफरेंसिंग के ज़रिये या सभी मंत्रियों को बुलाकर कैमिनेट मिटिक कर सकते हैं फाइलों पर दस्ख़त कर सकते हैं ये पूरी तरह से जेल परशासन की मंजूरी पर निर्फर करता है बिना जेल परशासन की मन्जूरी के सीम के जिवाल कैमिनेट मिचिक नहीं कर पाएंगे यानि कि अगर अर्विन के जिवाल सीम पत्स सिस्थिफा नहीं देते हैं और जेल से इस सरकाच चलाने की मंशार रखते हैं तेसमें जेल परशासन की बहुत बड़ी भूमिका होगी चाहे एक्स प्राइमनिस्टर हुए हैं आपके सामें इंद्रा जी हुई है नर्सेमा राओ जी पर केस चले हैं तो कोई यह बड़ी बात नहीं है और कोई नई बात नहीं है दिल्ली सरकार के मंत्री और आपके नेता दावा कर रहे हैं क्योंकि जीवाल पूरी तरसे जील से सरकार चलाने को तैया हैं चलाना शूरू कर दिया है, क्योंकि दिली सरकार में मंत्री आतरशी के मताबिक के जिवाल हुली के मद्द नज़र दिली में पानी की सपलाई की कोई कमीना रहे, इसे लेकर जेल से अपना पहला ओर्डर मंत्री आतरशी को दिया है, जरा देखिए कि जवाल के पहले ओर्डर में क्या लिखा है मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ हिलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याइं हो रही है इसे लेकर मैं चिंती थूँ चुकि मैं जेल में हूँ इस वजह से लोगों को जरा भी तकलीब नहीं होनी चाहिए गर्मिया भी आ रही है जहां पानी की कमी है वहाँ उचित संख्या में टैंकरों का इंतिजाम कीजिए मुखे सचीयों समित अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दिचिए ताकि जनता को किसी तरकी परिशानी ना हो जनता की समस्याओं का तुरंट और समुची समधान होना चाहिए जरूरत पढ़ने पर उपरा जिपाल महोदे का भी सहयोग ले वे भी आपकी मदद जरूर करेंगे अर्विन केजरिवाल जी ने लिखा है कि मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याओं हो रही है इसे लेकर मैं चिंतित हूँ चूकी मैं जेल में हूँ इस वज़े से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए गर्मिया भी आ रही है जहां पानी की कमी है वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतिजाम कीजिए मुख्य सचिर समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जन्ता को किसी तरहां की परिशानी ना हो जन्ता की समस्याओं का तुरंत और समूचित समाधान होना चाहिए जरूरत पढ़ने पर उप्राजिपाल महोदे का भी सही अगले दिल्ली के मुख्य मंतरी के दफ्तर को इलीगल तरीके से अपरेट किया जा रहा है दिल्ली के मुख्य मंतरी के दफ्तर को हाईजेक किया हुआ है जिस अफसर को अर्विंद केजरिवाल जी ने मुख्य मंतरी के तौर पर अपने साथ लगा रखा हो और उसकी इजाजत दिल्ली के लेफिनेंट गुर्णर साब ने दियो केवल और केवल उसी को अधिकार है चिठी इशू करने का वह भी तब जब मुख्यमंत्री जो उनसे कॉमुनिकेट करके कहें कि मेरे भ्याव पे चिठी इशू करो लेकिन आप देखिए किसी अफसर का नाम नहीं है किसने इशू दफ्तर के चीफनिस्टर के आफिस के कहने पर किसने चीफनिस्टर के आफिस पर ये चिठी जारी कि उसका नाम बता नहीं है ये बिना आफिस ओर्डर जो है बिना किसे नंबर के है अब ऐसे हालात में सवाल उठ रहे हैं कि क्या कि जिवाल को एहसास हो गया है कि वो जेल में लंबे वक्त तक रह सकते हैं या पिर लूक सभाचुनाओ को लेकर कि जिवाल जेल से जनता के बीच सानभूती हासिल करने की कोशिश में हैं क्योंकि आप नेता जेल में बंद के जिवाल के पक्ष में महाल बनाने लगे हैं। बीजेपी का आरोब है कि दिल्ली सरकार ड्रामे बाजी पर उतराई है और इसलिए अब 31 मार्च को दिल्ली के रामलिला मैदान में रैली करने का ऐलान किया जा रहा है। आपके दावे के मताबिक इंडिया गठवंदर पूरे दमखम के साथ 31 मार्च को दिल्ली के रामलिला मैदान में विशाल रैली करने जा रही है। आपके इस ऐलान के बाद से बीजेपी इंडिया गठवंदर पर हमला और हो गई है। आपका कहना है कि मोदी सरकार के खिलाप लोग तंतर को बचाने के लिए ये रैली होने जा रही है। हमने कभी नहीं कुछागी कि सम्द्धान की कसम खाने वाला बच्चों की नत्रू को छोड़ें सम्द्धान की शक्त लेने वाला सरकार का भुखिया घरासत में हुआ। सेक्डों रेड के बाद हजारों लोगों को क्वेश्चन करने के बाद आम आदमी पार्टी के किसी भी नेता, किसी भी मंत्री, किसी भी कारेकर्टा के पास से एक रुपे की भी प्रसीड्स ऑफ क्राइम की रिकावरी नहीं हुई। के जवाल पर मचे घदर के बीच एडी सीम के जवाल और बी आर इसके के कविता से पूछ ताच कर सकती है। सुत्रों से जो खवरे आ रही हैं वो तो यही संकेत दे रही है। दिले शराब नीती मामले में मुख्मतिय अरविंद के जवाल और बी आर इसके नेता के कविता को आमने सामने बैठा कर पूछ ताच हो सकती है। एडी ने के कविता को 15 मार्च को हैदरावाद से गिरफतार किया था जबकि के जिवाल को शराब नीती केस में 21 मार्च को अरेस्ट किया गया। एडी के मुताबिक मुबाइल का डेटा डिलीट किया गया है ताके शराब घोटाल इसे जुड़े कुछ समूतों का पता न चले। इसे लेकर जो फॉरेंसिक रिपोर्ट आई थी उस सिलसिले में भी के कविता से पूछ ताच कर दी है। एडी के सुत्रों की माने तो कविता और के जिवाल से एक ही जैसे सवाल अलग-अलग बेठा कर किये जाएंगे। एडी की ग्रिफतारी के खिलाफ के जिवाल ने दिल्ली हाई कोट का दर्वाजा भी खटखटाया था। हलाकि उन्हें आदालत से कोई राहत नहीं मिली है और कोट ने उनकी याज़का पर ततकाल सुनवाई से इनकार कर दिया है। वहीं बियारिस नेता के कविता को 26 मार्स तक एडी की रिमान पर भेज दिया गया है। कुल मिलाकर अब देखना होगा कि क्या आप के राहली और सड़क पर पदर्शन के जवाल की मुसीवत कम कर पाएंगी या नहीं।